महापरिवर्तन। अप्रैल के महीने में तीन ग्रह अपनी राशि बदल रहे हैं, शनि, गुरु और राहु। इस राशि परिवर्तन का क्या असर पड़ेगा सिंह राशि पे अप्रैल के महीने में, उसी के संबंध में ये वीडियो है। कुछ प्लानिंग, कुछ सोच विचार चलता हुआ दिख रहा है मन में पंद्रह तारीख तक, और ये जो भी चीज़ आप सोच रहे हैं ना, इस सोच में जीवन साथी का सहयोग मिलता हुआ भी दिख रहा है। और कुछ इस प्रकार की चीज़ें भी दिख रही हैं कि पंद्रह तारीख के बाद है ना, जीवन साथी से थोड़ी दूरी हो सकती है पंद्रह तारीख के बाद। लेकिन ऐसा किसी झगड़े या मनमुटाव की वजह से नहीं होगा, बल्कि कुछ काम की वजह से होगा जिसकी वजह से थोड़ी दूरी हो जाएगी। काम होगा या बिजी हो जाएंगे इसकी वजह से, लेकिन कोई झगड़ा या मनमुटाव नहीं होगा। मैं आपको बता दूं कि आपके जीवन साथी की जो स्थिति है ना, वो पूरे महीने बहुत अच्छी दिख रही है, वो बहुत सुख में दिख रहे हैं, आराम में दिख रहे हैं आपके जीवन साथी इस महीने में। और इस महीने आ, कुछ इस प्रकार की स्थितियां बन रही हैं जिससे मुझे लग रहा है कि घर और जॉब और बिजनेस, घर और कार्य क्षेत्र के बीच में तालमेल बिठाने में किसी प्रकार की परेशानी हो सकती है। ऐसी चीज़ें दिख रही हैं। मान लीजिए कि घर में सारी चीज़ें ठीक हैं तो ऑफिस में कुछ समस्या आ रही है, ऑफिस में सारी चीज़ें अच्छी चल रही हैं तो घर में कुछ समस्या आ रही है, लेकिन दोनों जो है वो ठीक नहीं चलेंगे। एक जो है वहाँ परेशानी चलती रहेगी। ऐसी चीज़ें दिख रही हैं। जो भी विद्यार्थी लोग हैं सिंह लगन के, उनके लिए पूरा महीना पढ़ाई लिखाई को लेकर बहुत अच्छा दिख रहा है। जो भी आपके संतान हैं उनके लिए भी पूरा महीना अच्छा दिख रहा है। संतान जो हैं उनके लिए भी महीना अच्छा दिख रहा है। और जिन लोगों को किसी प्रकार के ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो या किसी प्रकार के बेचैनी होने की प्रॉब्लम हो या नर्व्स की प्रॉब्लम हो, उनको इस महीने कुछ तकलीफ होते हुए दिख रही है, तो आप अपना ध्यान इस महीने रखिएगा तो बेहतर रहेगा, नहीं तो स्थिति जो है वो थोड़ी गंभीर भी हो सकती है। जब मैं आपके भाग्य के भाव को देखता हूं तो एक से लेकर पंद्रह तारीख तक तो बहुत अच्छे योग नहीं दिख रहे हैं। हाँ, लेकिन पंद्रह तारीख के बाद आपके भाग्य जो है वो आपका साथ देता हुआ दिख रहा है। भाग्य का साथ थोड़ा मिलेगा पंद्रह तारीख के बाद। धन की स्थिति जो है वो भी पंद्रह तारीख के बाद जो है ना वो बेहतर दिख रही है। एक से पंद्रह तक धन की स्थिति अच्छी नहीं दिख रही है, धन में कुछ बाधा दिख रही है, लेकिन पंद्रह तारीख के बाद जो धन की स्थिति है ना वो अच्छी दिख रही है। जिस प्रकार के प्रयास और मेहनत पूर्व में किए गए हैं उसके अनुसार अच्छा धन मिलता हुआ दिख रहा है। पंद्रह तारीख के बाद आपकी सोशल लाइफ है ना वो भी अच्छी दिख रही है। तो ये था सिंह राशि का राशिफल अप्रैल 2022 के लिए।
अगर आप अपनी कुंडली से संबंधित कोई प्रश्न पूछना चाहते हो, जैसे कि नौकरी कब होगी या शादी कब होगी, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्रश्न पूछने के लिए अपने जन्म का समय, जन्म का तारीख और जन्म के स्थान की जानकारी जरूर दीजिएगा। मैं जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।